नमस्ते बॉब। शुभ प्रभात केली। गुलदस्ता बहुत अच्छा लग रहा है। क्या आपने कभी सोचा है कि आपका कुत्ता दुनिया का अनुभव कैसे करता है? उनके लिए दुनिया कुछ ऐसी दिखती है। इसमें कुछ खास दिलचस्प बात नहीं है, लेकिन वो क्या सूंघते हैं, वो एक बिल्कुल अलग कहानी है और उसकी शुरुआत उनकी अद्भुत रूप से विकसित नाक से होती है। जैसे ही आपका कुत्ता ताजी हवा के पहले संकेत को पकड़ता है, उसकी बाहर से नम और स्पंजी नाक हवा में किसी भी सुगंध को पकड़ने में मदद करती है। प्रत्येक नथुने से अलग अलग सूंघने की क्षमता से गंध के स्रोत की दिशा निर्धारित करने में मदद मिलती है। इसलिए सूंघने के कुछ ही क्षणों के भीतर कुत्तों को पता चल जाता है कि न केवल आसपास क्या चीजें हैं, बल्कि ये भी कि वे कहाँ स्थित हैं। जैसे ही हवा नाक में प्रवेश करती है, ऊतक की एक छोटी सी तह नाक को दो अलग अलग गुनाओं में विभाजित कर देती है, एक सांस लेने के लिए और एक सिर्फ सूंघने के लिए। अगला वायु प्रवाह कई सौ मिलियन अत्यधिक विशिष्ट गंध संबंधी रिसेप्टर कोशिकाओं से भरे क्षेत्र में प्रवेश करता है, जो हमारे उसकी तुलना में केवल पाँच मिलियन है। और एक ही मार्ग से सांस लेने के हमारे अनाड़ी तरीके के विपरीत, कुत्ते अपनी नाक के किनारों में मौजूद बारीक चीर के माध्यम से सांस छोड़ते हैं, जिससे हवा के भंवर बनते हैं, जो नए गंध के अणुओं को आकर्षित करने में मदद करते हैं और एक से अधिक बार सूंघने पर गंध एकाग्रता को बनाने की अनुमति देते हैं। हमारी तुलना में बहुत अधिक प्रभावशाली होने के अलावा एक कुत्ते की सूंघने की क्षमता उन चीजों को भी परख सकती है जिन्हें बिल्कुल भी नहीं देखा जा सकता है। मुंह के ऊपरी भाग में वोमेरोनाजल अंग नामक एक पूरी तरह से अलग गंध संबंधी प्रणाली उपस्थित है, जो मनुष्यों सहित सभी जानवरों द्वारा स्वाभाविक रूप से जारी किए गए हार्मोन का पता लगाता है। ये सब कुत्तों को ऐसी विशिष्ट सुगंधों की विविधता को पहचानने और याद रखने की अनुमति देता है, जिनकी एकाग्रता हमारी नाक जितना पता लगा सकती है उसके मुकाबले 100 मिलियन गुना कम होती है। यदि आप एक छोटे से कमरे में इत्र के छिड़काव को सूंघ सकते हैं, तो एक कुत्ते को एक बंद स्टेडियम में उसे सूंघने और उसकी सामग्री को अलग करने में कोई परेशानी नहीं होगी। और सड़क पर सब कुछ हर गुजरने वाला व्यक्ति या कार, पड़ोसी के कचरे की कोई भी सामग्री, प्रत्येक प्रकार का पेड़ और उस पर सभी पक्षियों और कीड़ों की एक अलग गंध प्रोफाइल होती है, जो आपके कुत्ते को बताती है कि ये क्या है, ये कहाँ है और ये किस दिशा में जा रहा है। हमारी तुलना में बहुत अधिक प्रभावशाली होने के अलावा एक कुत्ते की सूंघने की क्षमता उन चीजों को भी परख सकती है जिन्हें बिल्कुल भी नहीं देखा जा सकता है। मुंह के ऊपरी भाग में वोमेरोनेजल अंग नामक एक पूरी तरह से अलग गंध संबंधी प्रणाली उपस्थित है, जो मनुष्यों सहित सभी जानवरों द्वारा स्वाभाविक रूप से जारी किए गए हार्मोन का पता लगाता है। वे कुत्तों को संभावित साथियों की पहचान करने या दोस्ताना और शत्रुतापूर्ण जानवरों के बीच अंतर करने में सहायता करता है। ये उन्हें हमारी विभिन्न भावनात्मक अवस्थाओं के प्रति सचेत करता है और ये भी बता सकता है कि कोई कब गर्भवती या बीमार है। क्योंकि सूंघने की शक्ति अन्य इंद्रियों की तुलना में अधिक मौलिक है, थैलेमस को दरकिनार कर भावनाओं और वृत्ति से जुड़े मस्तिष्क संरचनाओं से सीधे जुड़ने के कारण हम ये भी कह सकते हैं कि कुत्ते की समझ हमारे मुकाबले अधिक तत्काल और भावनात्मक है। लेकिन आपके कुत्ते की नाक के बारे में सबसे आश्चर्यजनक बात यह है कि वो समय को पार कर सकता है। उन्हें अतीत राहगीरों द्वारा छोड़े गए पथ मार्गों में दिखाई देता है और हाल ही में पार्क की गई गाड़ी की गर्मी से उन्हें आप कहाँ गए हैं और आपने हाल ही में क्या किया है इसका अनुमान हो जाता है।
आग बुझाने वाले पानी और पेड़ जैसे सीमा चिन्ह सुगंधित बुलेटिन बोर्ड हैं जो संदेश देते हैं कि कौन यहाँ से गुजरा, वे क्या खा रहे थे और वे कैसा महसूस कर रहे थे। और भविष्य उनके लिए हवा में होता है, इससे पहले कि आप किसी को देखें, हवा उन्हें किसी चीज या किसी के आने के बारे में सतर्क कर देती है। जहाँ हम एक पल में कुछ देखते और सुनते हैं, वहीं एक कुत्ता शुरू से अंत तक पूरी कहानी सूंघ लेता है। कुत्ते मानव सहयोग के कुछ बेहतरीन उदाहरणों में कुत्ते उन कहानियों को साझा करने और प्रतिक्रिया देने में हमारी मदद करते हैं। वे संकट में लोगों के प्रति दयालुता या खतरों के प्रति आक्रामकता के साथ प्रतिक्रिया कर सकते हैं, क्योंकि तनाव और क्रोध कुत्ते की नाक द्वारा पहचाने जाने वाले हार्मोन के बादल के रूप में प्रकट होते हैं। उचित प्रशिक्षण के साथ वे हमें बम से लेकर कैंसर तक के अदृश्य खतरों के प्रति सचेत भी कर सकते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि मानवता का सबसे अच्छा दोस्त वो नहीं है जो हमारे जैसी चीजों का अनुभव करता है, लेकिन वो है जिसकी अविश्वसनीय नाक से हमारी आंखों से परे दुनिया का पता चलता है। अब जबकि आपने जान लिया है कि कुत्ते कैसे सूंघते हैं, क्या आप इस बारे में अधिक जानना चाहते हैं कि बंदर कैसे अपनी बात कहते हैं? ये वीडियो देखें और अधिक जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।